स्वागत है आप सभी का, राम राम, जय जोहार। सबसे पहले आप बताइए कि आपको वॉइस क्लियर है कि नहीं, कमेंट करिए तो। चलिए तो देखिए, आपको जो हम कल बताए थे वो क्लियर है कि नहीं। यहां तक आपको अगर कोई डाउट है तो आप मैसेज कर सकते हैं, बताइए कमेंट करके कोई अगर समस्या है। कल तक जो डिवीजन फॉर्मेशन आप देखे थे उसमें पांच डिवीजन जो बने उसकी स्थिति को लेकर कोई दिक्कत है तो बताइए। हाँ बताइए डॉक्टर साहब, क्या क्वेश्चन है। ये दुर्ग जिला जो है बिलासपुर और रायपुर दोनों जिला के पुनर्गठन से बना था। ये है संभाग का फॉर्मेशन, संभाग जो बने उसकी स्थिति। 1956 दो संभागों का गठन, रायपुर बिलासपुर। रायपुर का पुनर्गठन हुआ है, रायपुर के पुनर्गठन से बस्तर बना है 1981। और फिर मैं आपको बताया बिलासपुर के पुनर्गठन से 2008 में सरगुजा बना है। फिर से रायपुर का दूसरा पुनर्गठन हुआ तो 1 जनवरी 2014 को दुर्ग बना है। अब आप मेरे को ये बताइए कौन कौन दुर्ग डिवीजन को 2013 पढ़ रहे हैं। प्रिंसली स्टेट जो है वो मिला तो कुछ प्रिंसली स्टेट डिस्ट्रिक्ट बने 1 जनवरी 1948 को, कुछ प्रिंसली स्टेट जो है ऑलरेडी बने हुए जिले में गए हैं, तो पांच प्रिंसली स्टेट बचे थे। हमने आपको बताया था कि रियासतों का विलय हुआ मध्य प्रांत में 1 जनवरी 1948, ये देखे थे हम रियासत विलय 1 जनवरी 1948 को। और जब रियासतों का विलय हुआ तो मैंने आपको बताया तीन जिले अस्तित्व में आए थे। रायगढ़ जिला बना था तीन सॉरी चार रियासतों के विलयीकरण से, रायगढ़, सारंगढ़, उदयपुर और जसपुर। फिर सरगुजा जिला बना था 1 जनवरी 1948 को तीन रियासतों के विलय से, चांग भाखार, कोरिया और सरगुजा। बस्तर जिला बना था 1948 को कांकेर और बस्तर रियासत के मिलने से, चार तीन सात और दो नौ, मतलब चौदह में से नौ रियासत कहीं ना कहीं मिलके तीन डिस्ट्रिक्ट फॉर्मेट किए, तीन डिस्ट्रिक्ट का निर्माण किए। अब बचा कितना रियासत? पांच। अब वो जो पांच रियासत बता, मैं लिख नहीं रहा हूं, नाम ले रहा हूं, सुनिएगा। कवर्धा, राजनांदगांव, छुई खदान, खैरागढ़ और सक्ती। सक्ती रियासत को बिलासपुर जिला में मिलाया गया। आप पढ़े हैं कि बिलासपुर जिला का गठन कब हुआ था? 1861। तो सक्ती को वहां का एक तहसील बना दिया गया और वहीं रख दिया गया। जो चार नाम लिया, कवर्धा, छुई खदान, खैरागढ़ और राजनांदगांव, इन चारों को दुर्ग दुर्ग जिला में मिलाया गया। दुर्ग जिला कब बना था? 1906। तो हर रियासत का विलय हुआ, नौ रियासत मिलके तीन जिले बने, पांच रियासत ऑलरेडी बने बुनाए जिला में शामिल कर दिया गया। क्लियर है? कोनो समस्या यहां तक? कहां पढ़े भाई आप दुर्ग जिला का मातृ जिला?
अगर आप ऐसा कहीं पढ़े होंगे कि दुर्ग जिला का मातृ जिला है तो आप गलत पढ़े हैं। इसीलिए मैं बोला हूं कि मार्केट में ऑथेंटिक बुक की कमी है। आपको अगर छत्तीसगढ़ जीएस पढ़ना है तो ग्रंथ एकेडमी पब्लिकेशन का कोई भी बुक उठा लीजिए, और खास करके स्पेशलिस्ट वाला बुक उठाना है आपको। जैसे कोई इतिहासकारों ने अपने अनुसंधान को बुक में लिखा हो या पब्लिश करवाया हो कोई अपना रिसर्च पेपर, तो वो आपको मिलेगा केवल एक ही जगह, वो है पंडित सुंदरलाल, अब सॉरी पंडित सुंदरलाल ग्रंथालय, और ये जहां है वो है रविशंकर यूनिवर्सिटी के अंदर। तो वहां से आप बुक इशू करा के पढ़ सकते हैं। लोकल रेफरेंस बुक पढ़ेंगे तो दिक्कतें आएंगी। अब मैं आपको बता रहा हूं, दुर्ग डिवीजन लोकल लोग बताते हैं कि दुर्ग डिवीजन का फॉर्मेशन जो है सितंबर 2013 में हुआ, असंभव हो ही नहीं सकता है। क्यों असंभव? तो सुनिए, बात है 15 अगस्त 2013 की। 15 अगस्त 2013 को माननीय मुख्यमंत्री रमन सिंह ने घोषणा किया कि रायपुर संभाग का पुनर्गठन होगा और दुर्ग वहां से एक नया संभाग बनेगा। तो मैं पहले ही बता दिया हूं, जब भी संभाग का गठन हो, जिला का गठन हो, तहसील का गठन हो, मिनिमम 60 डेज ऑब्जेक्शन के लिए टाइम दिया ही जाएगा। फिर उस 60 डेज के बाद आफ्टर 60 डेज वो जो भी ऑब्जेक्शंस आए उसको सॉल्व किया जाएगा, और सॉल्व करने के बाद ही नोटिफिकेशन आता है फाइनली। अब देखिए, कई लोग इसको पढ़ते हैं सितंबर 2013, जो कि एकदम फॉल्स है, हो, हो ही नहीं सकता है। क्यों नहीं हो सकता है? मान लीजिए इस दिन घोषणा किया तो क्या उसी दिन प्रारंभिक राजपत्र आ जाएगा? मान लो आ भी गया होगा जैसा आप पढ़ते हैं, मान लो इसी दिन प्राइमरी नोटिफिकेशन आ गया दुर्ग डिवीजन का, तो 60 दिन मिलना चाहिए ऑब्जेक्शन के लिए। 15 अगस्त से 15 सितंबर, 15 सितंबर से 15 अक्टूबर, 15 अक्टूबर तक तो ये संभाग बन ही नहीं सकता है, क्योंकि 60 दिन तो ऑब्जेक्शन का समय है। अब सोर्स कहाँ है तो वो आपको दिखा रहा हूं। ये जो है डिपार्टमेंट है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट का, छोटा कर रहा हूं पहले, अब देखिएगा फिर उसके बाद उसको जो दिखाना चाह रहा हूं उस पर चलते हैं। ये डिपार्टमेंट है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट का राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग, दिख रहा होगा आपको तो स्क्रीन में, राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग है। इस राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग के वेबसाइट में लिखा हुआ है साफ तौर पे, अब वहीं पर आ रहा हूं जो लिखा हुआ है उस पर लिखा हुआ है, दुर्ग संभाग जनवरी 2014 को अस्तित्व में आया है। रेवेन्यू डिपार्टमेंट बोल रहा हूं, एक्चुअल आंकड़ा यही है, मार्केट में जितने कंटेंट है सब इधर उधर गलत सलत आंकड़ा है। आप राजपत्र भी देख सकते हैं इसका इस वेबसाइट से। यहां तक क्लियर है कि नहीं बताइए तो भाई कमेंट करके, ये क्लियर है कि नहीं कमेंट करिए तो।
जो बताया वो क्लियर है कि नहीं? मैं यहाँ ये समझाया था, आपको पूछा था, मैं मैं ये बताया था, मैं ये बताया था आपको कि जो दुर्ग संभाग आप सुनते हैं, प्रदेश का जिसको मैं पांचवा संभाग आपको बताया हूं, इसको बनाने की घोषणा जो है वो 15 अगस्त 2013 को की गई थी। तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने जब पुलिस परेड ग्राउंड में जनता के नाम संबोधन पढ़ा, ध्वजारोहण किया, तो उसी समय रायपुर संभाग के पुनर्गठन की घोषणा की। लेकिन भाई आप जानते होंगे वर्तमान मुख्यमंत्री ने भी 15 अगस्त 2021 को घोषणा किया था कि हम चार नए जिले बनाने वाले हैं। क्या घोषणा के साथ वो जिला बन गया? केवल प्राइमरी नोटिफिकेशन आया, 20 अक्टूबर को तीन ठोको आया, बता चुका हूं, और ग्यारह नवंबर को एक ठोको आया है। तो लेकिन वो जिला आज बना नहीं है ना। वैसी कहानी इसके साथ भी है। मतलब जब भी प्राइमरी नोटिफिकेशन आता है तो मिनिमम 60 डेज समय देगा ऑब्जेक्शन का। अब 60 दिन के भीतर तो बन ही नहीं सकता है। जो पढ़ रहे होंगे सितंबर 2013 वो दिमाग से पूरा निकाल दीजिए, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि मार्केट में जितने भी बुक है ना उनके पास कोई ऑथेंटिक सोर्स है ही नहीं। और आपको ऑथेंटिक पढ़ने बोला जाएगा तो आप सो जाएंगे, क्योंकि वो बुक का पढ़ना पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि वो पैरा पैरा में लिखा हुआ है। हम प्रेजेंटेशन देखते हैं, कंटेंट नहीं देखते हैं। और तैयारी करना है तो आप ग्रंथ एकेडमी पब्लिकेशन जब भी प्रेफरेंस लें तो ग्रंथ एकेडमी पब्लिकेशन ले। आपसे कम से कम एक रिक्वेस्ट है, लोकल पब्लिकेशन ना पढ़ें, आपके भविष्य के लिए बोल रहे हैं हम। लोकल पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आप कंफ्यूज रहेंगे, फिर कोई दूसरा बताएगा तो फिर आपको लगेगा आप गलत बता रहे हैं, ऐसा लगेगा। तो 60 दिन का समय दिया जाता है, मतलब 15 अगस्त को मान लीजिए घोषणा हुआ, तुरंत राजपत्र तो नहीं आएगा, राजपत्र किसी डेट पे आएगा। घोषणा हुआ मान लो उसी दिन राजपत्र जारी कर दिया, इतना तत्पर था सरकार की उसी दिन ला दिया। तो 15 अगस्त से 15 सितंबर, 15 सितंबर से 15 अक्टूबर, मतलब अक्टूबर तक 15 तक तो बन ही नहीं सकता है। अब उसके बाद निराकरण होगा उस दावा पत्ती का, तभी नया नोटिफिकेशन आएगा फाइनल, तब बन सकता है। तो मैं आपको गवर्नमेंट का वेबसाइट दिखा रहा था, रेवेन्यू एंड डिजास्टर मैनेजमेंट का, ये छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट का वेबसाइट है, राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग, राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग का वेबसाइट है। इसमें साफ तौर पे लिखा है कि रायपुर संभाग को पुनर्गठन करके 1 जनवरी 2014 को दुर्ग संभाग का गठन हुआ, ये लिखा हुआ है। आप, मैं थोड़ा सा इसको स्क्रीन को बड़ा कर रहा हूं, आप पढ़िएगा, दिखेगा तो आप दिख रहा होगा ऐसा उम्मीद करता हूं। ये लिखा हुआ है दुर्ग संभाग जनवरी 2014 को बना। आपको क्लियर है कि नहीं है? अब क्लियर सबको? तो आगे बढ़ूं मैं अब।
हम्म। तो देखिए, मैंने आपको बताया था कि हमारे यहाँ वर्तमान में संभागों की संख्या पाँच और पाँच संभाग में से कहानी जो है वो आप देख चुके हैं। जो पाँच संभाग है उसकी कहानी क्या है, तो इसकी कहानी है ये आपकी स्क्रीन पर आपको पढ़ना है 19, क्योंकि देखिए कहीं आपको रायपुर संभाग का डेट 1956 लिखा नहीं मिलेगा। ये इसलिए बताया गया है गवर्नमेंट के बुक के अकॉर्डिंग, मतलब रामकुमार बेहार जी उनके बुक के अकॉर्डिंग यही बोलता है। 1905 में मैंने क्या बोला, बंगाल विभाजन हुआ। बंगाल विभाजन हुआ तो क्या हुआ, संबलपुर जिला यहाँ से बाहर हुआ। अब संबलपुर जिला एक संभाग से जा रहा है, जैसे आप कल के डेट में आप पढ़ेंगे सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिला बना, तो आप क्या पढ़ेंगे, रायगढ़ जिला का पुनर्गठन हुआ और बलौदाबाजार भाटापारा का पुनर्गठन हुआ, दोनों जिला का पुनर्गठन हुआ। अब भाई इसमें संभाग भी तो पुनर्गठित हो रहे हैं, क्योंकि रायपुर संभाग में आता है आज कौन सा लोकेशन, बिलाईगढ़, और कहां आता है सारंगढ़, बिलासपुर डिवीजन का हिस्सा है। तो दोनों डिवीजन रीऑर्गेनाइज होंगे तभी तो एक नया जिला फॉर्मेट होगा, तभी बिलासपुर डिवीजन का वो हिस्सा होगा। वैसी कहानी यहां भी है। जब 1905 में पुनर्गठन हुआ, संबलपुर जिला इस छत्तीसगढ़ संभाग से बाहर गया, तो रामकुमार बेहार जी स्पष्ट लिखे हैं कि 1905 में छत्तीसगढ़ संभाग का पुनर्गठन हुआ, क्योंकि छत्तीसगढ़ जब संभाग बना रहा होगा तभी तो पुनर्गठन है। और 14-15 में, मतलब प्रीलिम्स की बात कर रहा हूं, प्रीलिम्स 14 15 दो बार प्रश्न आए, असिस्टेंट इंजीनियर 16 तीन साल कंटिन्यू प्रश्न आया है, छत्तीसगढ़ कमिश्नरी क्षेत्र बना, वहां कहीं भी नहीं बोला है कि रायपुर कमिश्नरी क्षेत्र बना, छत्तीसगढ़ कमिश्नरी क्षेत्र बना है बोला है। और हम पढ़े हैं छत्तीसगढ़ कमिश्नरी क्षेत्र कहने का मतलब संभाग कब बना, 1862, तो अठारह में छत्तीसगढ़ संभाग बना था, ना कि रायपुर। मैं उसी को लेके सोर्स लेके बता रहा हूं आपको। जब मध्य प्रदेश राज्य अस्तित्व में आया तो मध्य प्रदेश राज्य के अस्तित्व में आने से ही दो संभाग अस्तित्व में आ गए, रायपुर और बिलासपुर। फिर मैंने आपको बताया रायपुर के पुनर्गठन से बस्तर बना 1981, फिर मैंने आपको बताया बिलासपुर के पुनर्गठन से सरगुजा बना 2008, फिर से रायपुर का दूसरा पुनर्गठन हुआ तो 1 जनवरी 2014 को दुर्ग बना है। ये स्थिति है। अब जैसे आप देखे हैं इसी का इंट्रोडक्शन, पहला डिवीजन है हमारा रायपुर, तो हम पहले डिस्कस कर रहे हैं रायपुर डिवीजन की कहानी पर। अब देखिए हमको डिवीजन इंट्रोडक्शन देखना है, तो डिवीजन इंट्रोडक्शन देखना है तो कुछ पॉइंट्स हैं। डिवीजन को ऑब्जेक्शंस कई होते हैं, गवर्नमेंट उसको सॉल्व करती है, रद्द तो नहीं होगा, ऑब्जेक्शंस कई होंगे, रद्द नहीं होता है, गवर्नमेंट सॉल्व करती है, निराकृत करती है।
चलिए देखिए, हर डिवीजन को हम ऐसे ही देखेंगे। जो पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं कि रायपुर डिवीजन है तो ऐसे ही हम इसके बाद बिलासपुर डिवीजन देखेंगे, बस्तर डिवीजन देखेंगे, सरगुजा देखेंगे, दुर्ग। जो फॉर्मेशन का सीक्वेंस है उसी सीक्वेंस में हमारा इंट्रोडक्शन है। तो हम रायपुर डिवीजन देखेंगे, गठन कब हुआ, इसे डिवीजन है तो कहीं ना कहीं डिवीजन हेडक्वार्टर होगा, संभाग का मुख्यालय। फिर हम देखेंगे इसके सीमावर्ती क्षेत्र। अब ये संभाग है तो आप जानते हैं हमारे यहाँ पांचों संभाग इंटर स्टेट बाउंड्री वाला है, हम बता चुके हैं कोई लैंड लॉक्ड नहीं है, तो राज्य तो होंगे ही, और राज्य के अलावा जिले भी होंगे, क्योंकि पूरा चारों तरफ से कोई भी संभाग राज्यों से घिरा नहीं है, वो तो हमारा छत्तीसगढ़ घिरा है, तो जिले तो सीमा बनाएंगे ही, तो सीमावर्ती जिला देखना है। फिर हमको देखना है यहाँ कितने जिले आते हैं और उन जिलों की स्थिति कि कौन कौन सा जिला है। फिर देखना है हमको प्रशासन को लेकर, तो मैंने आपको बताया प्रदेश में नगर पालिक निगम, कितने नगर निगम है कमेंट करके बताइए तो, कितना बताया था मैं इंट्रोडक्शन में आपको? हाँ करेक्ट, 14 सही है, बहुत बढ़िया। 14 नगर निगम बताया था। अब उसका काउंटडाउन शुरू कि वो 14 नगर निगम हमारे यहाँ किस नाम से है या कौन कौन से है, यहां डिस्कस करेंगे। कितने विधानसभा क्षेत्र बताए थे आपको, और साथ में लोकसभा भी कमेंट करिए। विधानसभा लोकसभा क्षेत्रों की संख्या कितने आपको बताए हैं? 90, 11, ठीक याद है आपको, बहुत बढ़िया। 90 विधानसभा क्षेत्र है और 11 लोकसभा क्षेत्र है, तो डिस्कस करेंगे वो 90 विधानसभा क्षेत्र कौन कौन से हैं और 11 लोकसभा क्षेत्र कौन कौन से हैं। डिवीजन के अकॉर्डिंग मैं जो पॉइंट आउट करूंगा उस पर ज्यादा फोकस करना है आपको। इन्हीं पॉइंट्स के अकॉर्डिंग इंट्रोडक्शन है हमारा। पहला डिवीजन कौन सा डिवीजन है? रायपुर। तो रायपुर का इंट्रोडक्शन है। कितने जिले आते हैं रायपुर डिवीजन में, कितने जिले हैं सगा बताओ तो, संख्या बताना है, नाम में बता दो। हाँ 5, एकदम करेक्ट, 5 जिला है। अब देखें 5 जिला में से कौन कौन से कहानी। एक जिला मैं आपको बताया हूं धमतरी, इसी की सीमा से लगा हुआ दूसरा जिला है, ये है धमतरी की कहानी, ये है गरियाबंद, ठीक इन दोनों के ऊपर है रायपुर जिला। गरियाबंद की सीमा से लगा हुआ और रायपुर की सीमा से लगा हुआ एक जिला है महासमुंद, ये महासमुंद है, और ये है बलौदा बाजार भाटापारा। हम पढ़े हैं कि इस संभाग में, कौन से संभाग में पढ़े हैं कि इस संभाग में जिलों की संख्या है कितनी? 5। अब वो 5 जिले आपको दिख रहे हैं, कौन कौन सा 5 जिला? धमतरी, गरियाबंद, रायपुर, महासमुंद और बलौदा बाजार भाटापारा। पहले आपको समझना है वो 5 जिला जो आपको बताया था इंट्रोडक्शन में, वो 5 जिला आपको स्क्रीन पे शो हो रहे हैं कि नहीं, रफ डायग्राम के रूप में देख रहे हैं, ताकि आपको थोड़ा से मैं जो बताना चाह रहा हूं वो है लोकेशंस, लोकेशंस काम का है। अब आप जानते हैं कि इस रायपुर संभाग का रायपुर संभाग का जो पूरा कौन सा सीमा? पूर्वी सीमा। पूर्वी सीमा एक इंटर स्टेट बाउंड्री है। कौन सा स्टेट? ओडिशा। ओडिशा राज्य की सीमा है। कहां? पूरा पूर्व की ओर। अगर हम देखें ओडिशा राज्य तो यहां से कहानी शुरू हो रहा है, ये पूरा ओडिशा की कहानी। लेकिन अगर बात करें इसके अन्य सीमा की, मतलब आपका ये पश्चिमी भूभाग, दक्षिणी भूभाग, उत्तरी भूभाग, यहां पर कोई पड़ोसी राज्य नहीं है। यहां पर स्थित है क्या? छत्तीसगढ़ के अन्य जिले। तो अब मैं बात कर रहा हूं इस रायपुर संभाग के पड़ोसी जिलों की। अगर जिलों की बात करें तो ठीक ऊपर है बिलासपुर डिवीजन, इधर जो है वो है दुर्ग डिवीजन, ठीक। तो दुर्ग डिवीजन की कहानी है और दक्षिण की ओर है बस्तर डिवीजन। जो बस्तर डिवीजन के इस डिवीजन से लगे हुए जिलों की बात करें तो मैं शॉर्ट में लिखा हूं, स्पेस नहीं है तो को लिखा हूं, वो कोंडागांव है, नंबर एक। दूसरा ये जिला है आपका कांकेर, कांकेर। तीसरा, अब दुर्ग डिवीजन की कहानी है। अन्य जिले जो खींच रहा हूं, सबसे ऊपर आपको बताया था दुर्ग डिवीजन में जो रायपुर डिवीजन से लगा हुआ हिस्सा है वो बेमेतरा है, ठीक। जो उसके ठीक नीचे डिवीजन, उसके ठीक नीचे जिला है वो है दुर्ग, और सबसे नीचे जिला है वो है बालोद। तो रायपुर संभाग के सीमावर्ती जिलों की बात करें तो कोंडागांव, कांकेर, बालोद, दुर्ग, बेमेतरा, ये आपको दिख रहा है पांच। ऊपर की ओर है चार जिले, ये जो है वो है रायगढ़, सीमा लिया हुआ है रायगढ़। यहां से है मुंगेली, ये मुंगेली जिला है। फिर है बिलासपुर, बी बस लिखा हूं, और ये है जांजगीर चांपा। अगर मैं रायपुर संभाग की स्थिति की बात करूं तो यह स्थिति है वर्तमान रायपुर संभाग की स्थिति है क्या? तो रायपुर संभाग के पूरा पूर्वी हिस्सा में एक हमारा अंतरराज्यीय सीमा है उड़ीसा के साथ। इसके अलावा इसका उत्तर, दक्षिण और पश्चिमी भूभाग नौ सीमावर्ती जिलों से लगा हुआ है। ये क्लियर है कि नहीं सबको? आपको जो मैं इंट्रोडक्शन दिया था उस मैप को थोड़ा सा कंसीडर करें तो क्लियर होगा। हम्म, चलिए आगे बढ़े।
समझना है आप। अब ये आपके लोकेशन है रायपुर डिवीजन के पांच जिलों की। फिर से बोल रहा हूं मैं, धमतरी दक्षिण की ओर, इससे लगा हुआ पूर्व की ओर गरियाबंद है, इन दोनों के ऊपर बोले रायपुर, रायपुर के पूर्व की ओर महासमुंद और इन दोनों के ऊपर है बलौदा बाजार भाटापारा। अब भाई जिला है तो कहीं ना कहीं तो जिला का मुख्यालय होगा ना, और जिला मुख्यालय बोलने का मतलब क्या, जो जिला का प्रशासनिक अधिकारी कलेक्टर, जिलाधीश, उसका कार्यालय, तो उसी को हम बोलते हैं मुख्यालय। तो जिला है तो हर जिला का कहीं ना कहीं मुख्यालय होगा ही। अब मैं बात कर रहा हूं जो पॉइंट्स आपको गिनाया था उस पर क्या क्या पॉइंट्स गिनाया था, गठन। तो मैंने पहले ही बता दिया है कि रायपुर डिवीजन का गठन कब हुआ, बताएं कमेंट करके कब बना है रायपुर डिवीजन। हाँ, 1956, 1956 का संभाग है ये रायपुर। अब रायपुर संभाग है तो कहीं ना कहीं संभाग का मुख्यालय होगा। अगर हम मुख्यालय की बात करें तो डिवीजन हेडक्वार्टर है, एक लोकेशन है इस रायपुर संभाग के जिला रायपुर में रायपुर नाम का, जहां से आपको हम पढ़ा रहे हैं रायपुर। रायपुर डिवीजन का डिवीजन हेडक्वार्टर क्या है? रायपुर डिवीजन का डिवीजन हेडक्वार्टर रायपुर है। और रायपुर के लोकेशन की बात करूं मैं तो रायपुर नाम का जो लोकेशन है इस रायपुर जिला के पश्चिम की ओर है, दुर्ग की सीमा से लगा हुआ है। दुर्ग की सीमा से लगा हुआ एक लोकेशन है रायपुर। ठीक, फिर देखें अगर अगले पॉइंट्स को लेकर तो अगले पॉइंट्स में क्या बोले हम, इसका सीमावर्ती क्षेत्र देखना है, बाउंड्री वाला लोकेशन देखना है। तो मैंने आपको सीमावर्ती क्षेत्र में राज्य के रूप में क्या बताया, राज्य के रूप में एक राज्य की सीमा है इस रायपुर संभाग के साथ, राज्य का नाम है ओडिशा। इसके अलावा जिलों के रूप में कितने जिले, नौ जिलों की सीमा है। बस्तर डिवीजन का दो जिला आता है, कांकेर और कोंडागांव। दुर्ग डिवीजन का तीन जिला आता है, बेमेतरा, दुर्ग और बालोद। और वहीं बिलासपुर डिवीजन का चार जिला आता है, मुंगेली, बिलासपुर, जांजगीर चांपा और रायगढ़। वो देख भी चुके हैं आप, ये स्थिति, ये जिले पूरे नौ। अब ये जानना है आपको कि संभाग में जिलों की संख्या कितनी है, तो मैंने अभी बताया आपको कितने जिले आते हैं संभाग में, कितने, पांच, पांच जिलों वाला संभाग है। ठीक, अब ये पांच जिले आए होंगे तो जिलों का निर्माण अलग-अलग अवधि में हुआ होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया 1861 में दो जिला बना था, रायपुर और बिलासपुर। फिर 1906 में तीसरा जिला अस्तित्व में आया, दुर्ग। फिर मैंने आपको बताया 1 जनवरी 1948 को तीन जिले अस्तित्व में आए, तो जाके हुआ छह।
इसके बाद ऐसा क्रम रहा होगा ना, तभी राज्य बनने की स्थिति में 16 जिले हुए। तो यहाँ भी जो पाँच जिले हैं एक साथ तो नहीं बने होंगे, इसका भी तो कुछ ना कुछ बनने का सीक्वेंस रहा होगा। अगर बात करें यहाँ से जिला निर्माण की, तो इस डिवीजन का जो पहला जिला बना था वो आप सबको पता है, सुनते आए हैं, सुनना है कौन सा जिला 1861 में, रायपुर। 1861 का रायपुर है, 1861। अगर मैं इसको एक रफ मैप में आपको इंडिकेट करूं कि उस समय का रायपुर क्या स्थिति है, तो उस समय का रायपुर की बात करूं तो अभी जो आपको पूरा हिस्सा दिख रहा है अलग-अलग जिलों के रूप में, ये जितना हिस्सा आपको दिख रहा है अलग-अलग जिलों का, रफ बोल रहा हूं ना मैं, आपको हिस्ट्री में आऊंगा तो पूरा समझाऊंगा, ऐसा नहीं है लेकिन, क्योंकि इसमें जमींदारी क्षेत्र भी थे। ये उस समय का रायपुर है। बीच के लाइंस को मिटा दें, हटा दें, तो जितना जियोग्राफिकल एरिया आपको दिख रहा है ये रायपुर। आज का जो एक डिवीजन है वो 1861 का रायपुर है, 1861 का रायपुर है। अब यही रायपुर टूटते गया, रायपुर का हुआ पुनर्गठन। मदर म, आप मतलब ये बोल सकते हैं कि रायपुर ही अन्य जिलों का क्या है, जननी है, जहां से ये टूट टूट के बने हैं। तो रायपुर का पहला पुनर्गठन हुआ 1998 में, उन्नीस में रायपुर जिला को पुनर्गठित किया गया। मतलब रायपुर जिला, तो ये रायपुर जिला है। अब इसको कब पुनर्गठित किया जा रहा है? रायपुर का पुनर्गठन है उन्नीस इस रायपुर के पुनर्गठन से एक जिला बना धमतरी, और इस रायपुर के पुनर्गठन से एक जिला बना महासमुंद। दो जिला बना, एक तो महासमुंद बना और दूसरा बना धमतरी। अब जितना भूभाग आपको बचा हुआ दिख रहा है वो क्या है? रायपुर है। मतलब उन्नीस तक इसमें तीन जिले हो गए। रायपुर जो बचा भूभाग दिख रहा है, रेस्ट आपको जियोग्राफिकल एरिया रायपुर का, वो रायपुर है 1861 का। अब 1998 का महासमुंद और धमतरी। और मैंने आपको बोला कि जब छत्तीसगढ़ बना तो प्रदेश में 16 जिले थे, और मैं बोला था वही आपको याद रखना है 16 कौन कौन से थे। तो यहां से काउंटडाउन शुरू, तीन जिला ये था। जब छत्तीसगढ़ प्रदेश का निर्माण हुआ तो इस डिवीजन से तीन जिले थे। आपको जिला याद रखना है, डिवीजन विजन से हमको मतलब नहीं है, हमको जिला याद रखना है कि वो 16 जिले कौन कौन से थे। तो तीन जिला ये था, कौन कौन सा तीन जिला? महासमुंद, रायपुर और धमतरी। लेकिन आज इस संभाग के रूप में देखें तो जिले आते हैं कितने? पांच। तो और टूटे होंगे, रायपुर का ही विभाजन हुआ होगा। अगला कहानी, तो महासमुंद और धमतरी टूटा उन्नीस में, एक जिला बना अंठानवे में यहां से धमतरी, और दूसरा जिला बना अंठानवे में यहां से महासमुंद।
फिर से पुनर्गठन हुआ रायपुर का और रायपुर टूटा वर्ष 2012 में, और रायपुर के टूटने से फिर दो नए जिले अस्तित्व में आए। जो रायपुर आपको दिख रहा है वो फिर से पुनर्गठित हुआ है 2012 में, और रायपुर के पुनर्गठन से दो जिला अस्तित्व में आया। उत्तरी हिस्सा बना बलरामपुर रामानुजगंज, और इसका जो दक्षिण पूर्वी हिस्सा बन गया वो था आपका कौन सा लोकेशन, गरियाबंद। तो दो जिले और अस्तित्व में आए 2012 में, एक बलौदा बाजार भाटापारा जिला है, बलौदा बाजार भाटापारा, और दूसरा जिला है यहां से गरियाबंद। आपको जानना है इस डिवीजन के डिस्ट्रिक्ट फॉर्मेशन कि जिले कब कब अस्तित्व में आए, ये फिर से हिस्ट्री में आएगा। मैं बोला हूं ये ट्रेलर जो है आपको सुनाने के लिए, तो आगे सुन के आपको पता रहे एटलीस्ट। यहां तक क्लियर है। 1962 नहीं, 1862 में बना है कमिश्नरी। हाँ, तब तीन जिला हो गया था ना, रायपुर एटीन, 1861 का, रायपुर, संबलपुर, बिलासपुर। क्लियर है सबको? हाँ, चलिए अब आगे बात कर रहा हूं मैं डिवीजन इंट्रोडक्शन की। कुछ पॉइंट्स हैं जिसके थ्रू मैं इस डिवीजन को आपको समझा रहा हूं। पॉइंट है नंबर एक, प्रशासन। प्रशासन की अगर हम बात करें तो हमको ध्यान देना है नगर निगम। ये हमको याद होना ही चाहिए कि प्रदेश में चौदह नगर निगम कौन कौन सा है। नगर पालिका, नगर पंचायत नहीं पढ़ना है, वो जबरन नॉलेज है, जो काम का एग्जाम के लिए वो पढ़ना है। उसके बाद जबरन नॉलेज वाली चीज आप खुद घर में बैठ के पढ़ सकते हैं, मैं केवल डायरेक्शन दे सकता हूं आपको कि ये पढ़ना है। तो आपको ये पढ़ना है चौदह नगर निगम, प्रदेश में चौदह नगर निगम है। और मैं केवल डिवीजन अभी बता रहा हूं इसलिए बता रहा हूं, लेकिन ऐसा नहीं याद रखना है कि डिवीजन के अकॉर्डिंग आपको नाम याद रखना है, नाम कि चौदह नगर निगम है तो मैं केवल डिवीजन से इसलिए जोड़ा ताकि आप पार्ट में सेपरेट कर करके पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। लास्ट में जब आऊंगा तो चैप्टर खोलूंगा, सबको एक जगह बताऊंगा आप। तो चौदह नगर निगम में से इस डिवीजन की बात करूं तो इस डिवीजन में तीन नगर निगम है। आपको नगर निगम का नाम याद रखना है, मैं ये बताना चाह रहा हूं, ठीक। अब वो तीन नगर निगम कौन कौन से हैं वो देखें। चौदह नगर निगम में से इस जिला में, मतलब इस डिवीजन में तीन नगर निगम, एक नगर निगम है रायपुर, प्रदेश का पॉपुलेशन के मामले में सबसे बड़ा नगर निगम। दूसरा नगर निगम है इसी रायपुर जिला में बिरगांव नाम का लोकेशन, बिरगांव। और तीसरा नगर निगम है धमतरी जिला का धमतरी। तीन नगर निगम है, मैं लिख नहीं रहा हूं, लिखने में ज्यादा टाइम वो लगेगा, मैं बोल रहा हूं उस पर ध्यान देंगे आप। बिरगांव रायपुर का है, रायपुर और धमतरी। आपको अभी नाम याद रखना है, फिर आगे चल के मैं वहां का मेयर बताऊंगा, जब संरचना बताऊंगा आपको, नगरीय निकाय पंचायती राज बताऊंगा तब। कितने नगर निगम? तीन।
नेक्स्ट, अगला पॉइंट क्या बोला हूं मैं, विधानसभा क्षेत्र देखना है। आप बता दिए हैं कमेंट करके हमको कि प्रदेश में विधानसभा क्षेत्रों की संख्या कितनी है, नब्बे। तो मैं इस डिवीजन में आपको संख्या इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आगे नाम गिना रहा हूं आपको, इसलिए संख्या बता रहा हूं। आपको डिवीजन के अकॉर्डिंग याद नहीं रखना है, नाम याद रखना है। तो इस डिवीजन की बात करूं तो इस डिवीजन में 20 विधानसभा क्षेत्र आते हैं, मतलब प्रदेश में 90 है, उसमें से 20 को यह रिप्रेजेंट करता है। और मैं कल भी बोला था कि विधानसभा क्षेत्र लोकसभा क्षेत्र कैसे बनते हैं, तो जनसंख्या उसका बेस है, परिसीमन आयोग डिसाइड करती है, ऐसा हम पढ़े हैं। ठीक, देखें अब तो 20 कौन कौन से ये आपको जानना है। ठीक, नाम सुनेंगे जब मैं इंट्रोडक्शन की बात करूंगा तब। अब वो 20 का नाम सुना रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान देना है। ये जिला है कौन सा, बलौदा बाजार भाटापारा। इस बलौदा बाजार भाटापारा जिला में, इस बलौदा बाजार भाटापारा जिला में चार विधानसभा है, चार। अभी केवल संख्या फिर नाम सुना रहा हूं, चार है। ये रायपुर जिला है, यहां सात विधानसभा है, सात। ये महासमुंद है जहां चार विधानसभा है। धमतरी जिला में तीन विधानसभा है और गरियाबंद जिला में दो विधानसभा है। अब रायपुर में सात क्यों है, तो रायपुर बहुत बड़ा जिला है पॉपुलेशन के मामले में, आपको मैंने इंट्रोडक्शन में बताया भी, प्रदेश का सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला रायपुर, तो विधानसभा की संख्या भी अधिक। ठीक, तो जनसंख्या मैटर करता है, विधानसभा क्षेत्रों का निर्धारण वो परिसीमन आयोग डिसाइड करती है। अब आपको संख्या याद नहीं रखना है, मैं नाम बताने के लिए संख्या बताया, अब मैं नाम बता रहा हूं, नाम याद रखना है, कम से लेके चल रहा हूं। गरियाबंद, इस गरियाबंद जिला में दो विधानसभा है, एक नाम आप सुने होंगे राजिम, राजिम के नाम से यहां एक विधानसभा, और दूसरा यहां विधानसभा है बिंद्रा नवागढ़, बिंद्रा नवागढ़ के नाम से विधानसभा है। राजिम और बिंद्रा नवागढ़, ये दो विधानसभा कहां, गरियाबंद। अगर धमतरी के विधानसभा की बात करें तो धमतरी में विधानसभा है, इधर खींच रहा हूं, तीन है, जिसमें से नंबर एक धमतरी नाम का लोकेशन के नाम से एक विधानसभा, धमतरी विधानसभा क्षेत्र। नंबर दूसरा कुरुद नाम का लोकेशन है यहां, उसके नाम से विधानसभा क्षेत्र है। और नंबर तीसरा पढ़ेंगे हम और सुने भी होंगे आप, सिहावा जहां से महानदी निकलती है, और उससे पहले एक लोकेशन पड़ेगा जो तहसीली है, नगरी, सिहावा नगरी विधानसभा, कुरुद विधानसभा, धमतरी विधानसभा। धमतरी जिला के तीन, ठीक। अभी थोड़ा नया लगेगा लेकिन जब पूरा जिला पढ़ लेंगे तो आपको कुरुद, धमतरी ये सब समझ आ जाएगा कि धमतरी जिला में, ठीक। महासमुंद, महासमुंद में कितने विधानसभा है? चार। महासमुंद के चार विधानसभा की मैं बात करूं तो एक नाम है यहाँ बसना, बसना नाम का जगह है जिसके नाम से यहाँ एक विधानसभा क्षेत्र है। दूसरा नाम है सराईपाली। तीसरा नाम यहाँ सुने होंगे जिसके नाम से जिला का नाम पड़ा है महासमुंद। और चौथा नाम है खल्लारी, खल्लारी। इस जिला में चार लेजिस्लेचर, खल्लारी, महासमुंद, सराईपाली और बसना। कॉन्स्टिट्यूएंसी बोलते हैं उसी को इंग्लिश में, चाहे वो संसदीय क्षेत्र हो चाहे विधानसभा क्षेत्र हो, कॉन्स्टिट्यूएंसी। बलौदाबाजार भाटापारा में कितने विधानसभा है? चार। चार में से नाम ले रहा हूं, जिला का नाम दो लोकेशन के नाम पर है, इन्हीं दोनों के नाम से विधानसभा है दो ठो। एक का नाम है बलौदा बाजार, दूसरा का नाम है भाटापारा। जिला का दो नाम है और दोनों नाम से दो ठो विधानसभा है यहाँ, बलौदा बाजार विधानसभा, भाटापारा विधानसभा। फिर एक विधानसभा है यहाँ कसडोल, कसडोल। और अभी नाम बार बार आप सुन रहे होंगे जो जिला बनने वाला है सारंगढ़ बिलाईगढ़, तो उसमें जो बिलाईगढ़ है उसके नाम से यहाँ एक विधानसभा है, बिलाईगढ़ विधानसभा। बलौदा बाजार, भाटापारा, बिलाईगढ़, कसडोल, इस जिला के चार विधानसभा। रायपुर, अब यहाँ कचरा हो गया तो मैं आपको ब्लैंक पेज, ब्लैंक सीट पे लेके चल रहा हूं, रायपुर को बता रहा हूं। रायपुर कितने विधानसभा है? तो रायपुर में है सात विधानसभा। नाम सुनेंगे आप आगे चल के, आरंग नाम का जगह है रायपुर में जिसके नाम से यहाँ एक विधानसभा क्षेत्र है। दूसरा नाम सुनेंगे यहाँ आप अभनपुर, अभनपुर के नाम से यहाँ विधानसभा है। तीसरा नाम सुनेंगे यहाँ धरसीवा, धरसीवा। ये तीन लोकेशन। अब एक लोकेशन आप सुने ही हैं रायपुर। रायपुर एक अर्बन एरिया भी है और इसके आसपास का जो ग्रामीण क्षेत्र है उसको लेके चार विधानसभा है। नाम है रायपुर ग्रामीण। एक चार है बोल रहा हूं रायपुर के नाम से, एक रायपुर ग्रामीण आप लिख लेंगे, यहां रायपुर लिखना है, मैं लगा दिया हूं कि वैसी है एज इट इज. रायपुर ग्रामीण है, रायपुर उत्तर, रायपुर दक्षिण और रायपुर पश्चिम। इस रायपुर जिला के ये सात विधानसभा क्षेत्र, रायपुर ग्रामीण, उत्तर, दक्षिण, पश्चिम, धरसीवा, अभनपुर, आरंग। ये विधानसभा क्षेत्र जिला के आधार पर याद रखना है, क्योंकि इसी से हमको लोकसभा को जोड़ना है। हाँ ठीक करता हूं, नेक्स्ट में करता हूं। अभी यहां तक क्लियर है कि नहीं, कमेंट करिए तो। चलिए, वीडियो ठीक से चल रहा है ना, वॉइस वॉइस का दिक्कत तो नहीं है ना? हाँ चलिए बदलते हैं आगे। अब देखिए, आप सुने भी होंगे या पढ़े भी होंगे और आगे चल के हम एडमिनिस्ट्रेशन में पढ़ेंगे भी। हमारे यहाँ कितने विधानसभा है? विधानसभा की संख्या है नब्बे, ये जानते हैं आप। अब नब्बे का मैं कई क्लासिफिकेशन बताऊंगा, एक बताऊंगा रिजर्वेशन के बेसिस पर, और वो इंट्रोडक्शन में सुन चुके हैं कि प्रदेश के नब्बे में से उनतीस सीट एसटी के लिए रिजर्व है, दस सीट एससी के लिए रिजर्व है और बाकी इक्यावन अनरिजर्व है। एक बेसिस तो ये हुआ। दूसरा बेसिस मैं आपको बताऊंगा दलीय स्थिति। दलीय स्थिति कहने का मतलब किस पार्टी के पास कितने विधानसभा सीट है या क्षेत्र है। और तीसरा पॉइंट जो काम का है हमारे बहुत, वो है जेंडर के अकॉर्डिंग, क्योंकि छत्तीसगढ़ राज्य की पूरे देश में एक उपलब्धि है, परसेंटेज के मामले में प्रदेश टॉप में है महिला विधायकों के रूप में। अगर हम बात करें तो नब्बे में से हमारे यहां वर्तमान में पचहत्तर एमएलए जो है वो है मेल और पंद्रह एमएलए जो है वो है फीमेल। हमको मेन फोकस करना है फीमेल एमएलए पर। बार बार प्रश्न आया है, जब विधानसभा चुनाव हुआ अट्ठारह में तो उन्नीस प्रीलिम्स में प्रश्न आया छत्तीसगढ़ विधानसभा में कितने महिला एमएलए। उसी में दूसरा प्रश्न आया था मैच द फॉलोइंग, एक साइड विधानसभा क्षेत्र दिया था, दूसरे साइड महिला का नाम। फिर अभी जो हुआ उसमें भी प्रश्न पूछा ही गया है। तो यहां से प्रश्न आपको मिलेगा, अचीवमेंट्स है बोला मैं इसीलिए कि भारत देश में जितनी विधानसभाएं जितने राज्यों के पास, उसमें सबसे अधिक परसेंटेज वैल्यू में फीमेल एमएलए हमारे यहाँ है, छत्तीसगढ़ की उपलब्धि है। तो आपको ध्यान देना है। पंद्रह एमएलए, एक तो हम वो पंद्रह महिला एमएलए को देखेंगे, पहले उनका निर्वाचन क्षेत्र बताऊंगा कि कहां से है वो, फिर नाम बताऊंगा, वो धीरे धीरे करके सुन सुन के आपको दिमाग में बस ही जाएगा। ठीक। <coughs> दूसरा पॉइंट, एक हम पढ़ेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नाइंटी फर्स्ट, इक्यानवा संविधान संशोधन 2003। भारतीय संविधान में वर्ष 2003 में एक संशोधन किया गया जिसका क्रमांक नाइंटी फर्स्ट नंबर का था। तिहत्तर चौहत्तर तो सुने होंगे आप, और मैं बोला भी था कि वर्तमान संविधान में 105 संशोधन हो गए आज की स्थिति में।
तो ये उस क्रम में इक्यानवे नंबर का था। 2003 में एक संशोधन हुआ जिसमें बताया गया कि किसी भी राज्य और केंद्र में केंद्र में बोले तो लोकसभा का और राज्य में बोले तो विधानसभा का। तो मैं छत्तीसगढ़ को लेके बोल रहा हूं, छत्तीसगढ़ राज्य के विधानसभा का केवल 15 प्रतिशत सदस्य ही मंत्री बन सकता है। अब हमारे यहाँ कितने विधानसभा सदस्य हैं? नब्बे। तो नब्बे का पंद्रह परसेंट आप कैलकुलेट करिए, पंद्रह परसेंट वैल्यू आप निकालेंगे तो पंद्रह नहीं एक सौ पैंतीस ये मिलेगा। डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा तेरह दशमलव पांच। हमारे यहाँ अधिकतम तेरह मंत्री हो सकते हैं। कितने मंत्री हो सकते हैं? मुख्यमंत्री को मिलाकर तेरह। तो छत्तीसगढ़ में मंत्रिमंडल की संरचना है तेरह मंत्रियों से मिलकर बनता है छत्तीसगढ़ का मंत्रिमंडल। अब यहां पर इसलिए इसको इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि हमको देखना है कि कोई अगर मंत्री है तो उसका विधानसभा क्षेत्र कौन सा है। फिर जब चैप्टर में आऊंगा तो मैं उसका डिपार्टमेंट जोड़ूंगा कि फलाना आदमी मंत्री इस विधानसभा क्षेत्र का और ये, ये उनको विभाग दिया गया है। ठीक, अब आ रहा हूं पॉइंट पे जो आपको मैप से बताया था, यहां कौन कौन सी विधानसभा आपको याद रखनी वो ध्यान देना है। तो कहानी नंबर एक, रायपुर में कितनी विधानसभा है? सात। उस रायपुर का एक विधानसभा आपको याद रखना, उसका नाम है आरंग। बताया अभी थोड़ी देर पहले, आरंग एक विधानसभा है। ये आरंग विधानसभा। अब भाई विधानसभा है तो मैं बोला विधानसभा का सामान्य परिस्थितियों में कार्यकाल पांच साल का होता है, मतलब एक सीक्वेंस बनेगा, ये भी बोला था मैं। और मैं ये भी बोला था कि हमारे छत्तीसगढ़ का जो वर्तमान विधानसभा है कौन से नंबर का है? पांचवें नंबर का है। छत्तीसगढ़ की जो विधानसभा है वो पांचवी विधानसभा है। तो पांचवी विधानसभा है तो इस आरंग विधानसभा क्षेत्र से कोई ना कोई तो विधायक होगा ना। अब मैं उन्हीं लोग को डिस्कस कर रहा हूं जो फीमेल हो और जो मंत्रिमंडल में शामिल हो। दुए झल्ला हमला जानना है, फीमेल और मंत्रिमंडल ला। ठीक, तो आरंग के जो विधायक है वो है डॉक्टर शिव कुमार डहरिया जी। इनका नाम अभी फिलहाल जानना है, डॉक्टर शिव कुमार डहरिया वर्तमान आरंग विधानसभा क्षेत्र के विधायक। अब क्यों है तो ये कैबिनेट का एक हिस्सा, एक मंत्री। फिर हम आगे चल के देखेंगे इस कैबिनेट में इनको कौन-कौन सा डिपार्टमेंट मिला हुआ है। अभी आपको नाम याद रखना है आरंग और वहां का विधायक शिव कुमार डहरिया जी। फिर ये रायपुर की कहानी। अब रायपुर में आपको छह में से एक और याद रखना है, ये तो मंत्री के लिए हुआ। अब एक और कौन याद रखना है तो धरसीवा। अब धरसीवा इसलिए याद रखना है क्योंकि यहां से है फीमेल एमएलए, महिला विधायक। अब महिला विधायक का नाम है अनीता शर्मा जी।
अनीता शर्मा जी यहाँ से है फीमेल एमएलए, पांचवी विधानसभा में एक विधायक। तो हमको रायपुर के सात में से दो विधानसभा क्षेत्र याद होना चाहिए। ऐसे तो हमको सब याद होना चाहिए, वो धीरे से होगा, एकदम हड़बड़ाना नहीं है, क्योंकि मैं अभी डिवीजन इंट्रोडक्शन दूंगा तो कुछ पॉइंट्स को लेकर दूंगा जिसमें लोकेशंस आपको क्लियर होते चलेंगे। ठीक, तो धरसीवा अनीता शर्मा जी विधायक हैं पांचवी विधानसभा में। आरंग कौन विधायक है? डॉक्टर शिव कुमार डहरिया। इनको हम पढ़ेंगे मंत्री के रूप में, देखेंगे इनके पास वर्तमान में दो डिपार्टमेंट है, एक है आपका लेबर डिपार्टमेंट श्रम विभाग, और दूसरा है urban administration and development department शहरी प्रशासन एवं विकास विभाग। तो वो हमको पढ़ना है। यहां तक क्लियर है कि नहीं बताइए तो कमेंट करके। कौन है सगा, कौन कांग्रेस के बीजेपी है? मंत्री हो ही तो काका कांग्रेस हो ही ना। अभी तो पार्टी में नहीं जाना, मैं सबके पार्टी बताऊं। अनीता शर्मा जी कौन से पार्टी से जीते हैं, शिव कुमार डहरिया जी, और अगर मंत्री पूछो तो बस तो कांग्रेस कोई भाई, काबर हमारी यहाँ सरकार का करे अभी। हाँ कांग्रेस अभी नहीं जानना है तो लते बस अभी नाम जान ले, ओकर विधानसभा क्षेत्र का है ये जान ले, बहुत बड़े उपलब्धि। फिलहाल मैं पूरा पार्टी बताऊं, जब पूरा दलीय स्थिति बताऊं, कौन महिला कहां से है, कौन सा उनका निर्वाचन क्षेत्र है, कौन से दल से वो बिलोंग करती है, अभी नहीं जानना है सर, अभी जो बता दो ते में फोकस करना है। ठीक, तो रायपुर से हमको दो विधानसभा ध्यान देना है। कौन कौन सा दो विधानसभा? धरसीवा और आरंग। तो धरसीवा से अनीता शर्मा और आरंग से डॉक्टर शिव कुमार डहरिया। देखिए नेक्स्ट, अब कहां से विधानसभा याद रखना है, तो अब धमतरी जिला से विधानसभा याद रखना है, वो भी दो। धमतरी से भी दो विधानसभा को ध्यान देना है, एक तो खुद धमतरी विधानसभा क्षेत्र और दूसरा सिहावा नगरी विधानसभा क्षेत्र। अब इनको दोनों को फीमेल एमएलए के रूप में याद रखना है। अब यहां से कोई भी मंत्री नहीं है, तेरह में एक ही मंत्री है, वो है शिव कुमार डहरिया जी। ठीक, तो दो याद रखना है। धमतरी, यहां से पांचवी विधानसभा में फीमेल एमएलए है, वो है रंजना साहू, रंजना साहू जी है धमतरी से। और सिहावा नगरी से है लक्ष्मी ध्रुव जी। आप लिखेंगे, मैं नाम ले रहा हूं, रंजना साहू धमतरी और लक्ष्मी ध्रुव जी सिहावा नगरी, ये दोनों महिला के रूप में याद रखना है। फिर याद रखना है एक विधानसभा, वो है कसडोल, कहां का? बलौदा बाजार भाटापारा का। इसको भी याद रखना है फीमेल के लिए। शकुंतला साहू जी यहां की विधायिका, शकुंतला साहू, मतलब मैं पंद्रह में चार फीमेल का नाम ले लिया। कसडोल से शकुंतला साहू जी, सिहावा नगरी से लक्ष्मी ध्रुव जी, रंजना साहू जी है धमतरी से और अनीता शर्मा जी है धरसीवा से। ये चार नाम याद रखना है विथ उसका कॉन्स्टिट्यूएंसी कि कौन से विधानसभा क्षेत्र से वो निर्वाचित हुए हैं। और एक नाम लिया कैबिनेट से, उनका नाम है शिव कुमार डहरिया जी, और जो कि आरंग विधानसभा क्षेत्र से है। क्लियर है? ठीक, यहां तक कमेंट करके बताइए। जो नाम लिया आपको थोड़ा नाम याद रहे क्योंकि ये सब आगे पिक्चर में खुलेगा। हाँ ठीक है, अब लिख सकता है जो भी है। कसडोल है शकुंतला साहू जी, रंजना साहू धमतरी, लक्ष्मी ध्रुव सिहावा नगरी और धरसीवा अनीता शर्मा। प्रदेश में कितने संसदीय क्षेत्र लोकसभा? ग्यारह। जो 11 लोकसभा है, क्योंकि मैंने आपको बोला लोकसभा और विधानसभा का निर्धारण परिसीमन आयोग करती है और जनसंख्या के आधार पर करती है। तो विधानसभा लोकसभा के दृष्टिकोण से बोला जाए तो छोटा होता है आकार में, लोकसभा जनसंख्या ज्यादा को लेके बनता है। तो अगर बात करें 11 में से 9 लोकसभा की, 9 कॉन्स्टिट्यूएंसी संसदीय क्षेत्र ऐसा है जिसमें आठ आठ विधानसभाएं आती है। ये जो है विधानसभा क्षेत्र है और ये जो है वो लोकसभा क्षेत्र है। 9 लोकसभा ऐसे हैं जिसमें आठ आठ विधानसभा आता है, मतलब कितने विधानसभा हुए? 9 लोकसभा में आठ आठ, मतलब एक एक एक, एक लोकसभा में आठ आठ है तो 9 में बहत्तर हो गए। ठीक, अब कितना बचा, क्योंकि हमारे यहाँ कितने विधानसभा है नब्बे, तो बहत्तर इधर हो गया तो बचा कितना अट्ठारह। तो जो दो लोकसभा बचा उसमें नौ नौ विधानसभाएं आती है, तो ये मिलके हो जाएगा अट्ठारह। मैं ये बता रहा हूं कि परिसीमन कैसे किया गया है। जो 2001 में परिसीमन आयोग बैठा था, उन्होंने छत्तीसगढ़ के जो 11 लोकसभा क्षेत्र है उसका परिसीमन किया है इस रूप में। दो लोकसभा, नाम अभी फिलहाल ध्यान देना है क्योंकि ये बताना जरूरी है, तो बाकी आप समझ जाएंगे। ठीक, दो लोकसभा ऐसे है जिसमें से एक का नाम है रायपुर लोकसभा क्षेत्र, रायपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी, और दूसरा लोकसभा है दुर्ग कॉन्स्टिट्यूएंसी। ये दो लोकसभा ऐसे हैं जिसमें कितने विधानसभा है? नौ नौ विधानसभा है। थोड़ा दोनों को ट्रेस करना है। अब बता इसलिए रहा हूं क्योंकि मेरे को पढ़ाना है छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे, और जब उस अधिनियम को हम पढ़ेंगे तो एक चीज हम पढ़ेंगे, उसका कंस्ट्रक्शन। मैंने आपको बताया था इंट्रोडक्शन में कि प्रत्येक जिला में एक पंचायत होगा, उस जिला के नाम से जाना जाएगा और उस जिला के नाम से उसको बोलेंगे जिला पंचायत। अब जिला पंचायत बन रहा है भैया तो इसका संरचना भी तो होगा ना, कैसे जिला पंचायत बनेगा।
जैसे आप पढ़ते होंगे कॉन्स्टिट्यूशन में राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है तो उसका निर्वाचक मंडल होता है नहीं, वैसी जिला पंचायत भी बनता है तो उसकी संरचना होती है। तो इसके संरचना में पहला पॉइंट होता है जिला पंचायत क्षेत्र से निर्वाचित सदस्य। मैंने आपको कल बताया था कि किसी भी जिला पंचायत में कम से कम 10, अधिक से अधिक 35 निर्वाचन क्षेत्र हो सकते हैं, और ये डिपेंड करता है उस जिला के ग्रामीण जनसंख्या पर। मतलब जिस जिला में ग्रामीण जनसंख्या ज्यादा होगी वहां निर्वाचन क्षेत्र अधिक से अधिक होंगे, लेकिन 35 से ज्यादा नहीं होगा ना। और जिस जिला में जनसंख्या ग्रामीण कम होगी वहां निर्वाचन क्षेत्र कम होंगे। ठीक, हर जिला में निर्वाचन क्षेत्र इक्वल होगा ये जरूरी नहीं है, क्योंकि मैटर करता है पॉपुलेशन और वहां का रूरल पॉपुलेशन। तो भाई मान लीजिए मैं रायपुर को एग्जांपल ले रहा हूं, रायपुर जिला में मान लीजिए निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या है तीस, अधिकतम पैंतीस हो सकता है, यहां तीस निर्वाचन क्षेत्र है। और निर्धारण होता है राज्य निर्वाचन आयोग इसका चुनाव के पहले निर्धारण करती है। अब यह परिसीमन बोल सकते हैं, लेकिन यहां पर परिसीमन शब्द यूज ना करिएगा, वो वहां का कहानी है। तो तीस निर्वाचन क्षेत्र है। अब तीस निर्वाचन क्षेत्र से तीस जने लोगों का चयन होगा, चुनाव होगा, और उसी को बोलेंगे जिला पंचायत के सदस्य। तो जिला पंचायत की संरचना में एक शामिल होता है जिला पंचायत के निर्वाचित सदस्य, इलेक्टेड मेंबर्स। ठीक, पॉइंट दूसरा हम पढ़ेंगे लोकसभा सांसद। लोकसभा को कौन? MP, member of parliament. Lok Sabha सांसद इसकी संरचना में शामिल होता है। अब कौन सबके सब लोकसभा सांसद शामिल नहीं होंगे भाई, ग्यारह जन लोकसभा सांसद है तो ग्यारह ग्यारह एक ही जिला पंचायत के संरचना में शामिल हो जाएगा, ऐसे नहीं है। वह लोकसभा सांसद जिसके निर्वाचन क्षेत्र में वह जिला पूर्णतः या अंशतः समाविष्ट है, क्लिष्ट भाषा है समाविष्ट, मैं बोल रहा हूं आता है। मतलब अगर मान लीजिए रायपुर संसदीय क्षेत्र है तो संसदीय क्षेत्र का हिस्सा जो जो जिला होगा, चाहे पूर्ण रूप से चाहे आंशिक रूप से, उस जिला का यहाँ का सांसद जिला पंचायत का पदेन सदस्य होगा। उसी को बताने के लिए अगला कहानी मैं शुरू कर रहा हूं। अब मैंने आपको बोला अभी क्या बोला कि रायपुर में विधानसभा क्षेत्र है सात, ठीक, और अभी बोला कि रायपुर एक संसदीय क्षेत्र है, लोकसभा क्षेत्र है, तो लोकसभा क्षेत्र है लेकिन वहां विधानसभा आता है नौ, तो सात तो ये खुद है, तो दो किसी से लिया होगा ना, जब परिसीमन किया होगा तो दो कहीं से और दिया होगा, तो इसमें जो दो आपके शामिल होते हैं क्या विधानसभा, वो बलौदा बाजार भाटापारा का बलौदा बाजार भाटापारा विधानसभा है। मैं क्यों बता रहा हूं, थोड़ा सा आगे एक्सप्लेन कर रहा हूं, समझ भी आ जाएगा आपको। ये एक संसदीय क्षेत्र है, संसदीय क्षेत्र का नाम है रायपुर रायपुर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी जिसमें कितनी विधानसभाएं आती है? अभी बोला मैं कितनी, नौ, नौ विधानसभाएं आती है। सात नाम रायपुर का है, धरसीवा, आरंग, अभनपुर, रायपुर ग्रामीण, उत्तर, दक्षिण, पश्चिम। दो नाम कहाँ का है? बलौदाबाजार भाटापारा जिला है, वही दोनों नाम जो बोल रहा हूं मैं, बलौदाबाजार और भाटापारा विधानसभा। मतलब मैं ये बताना चाह रहा हूं भाई, ये यहाँ ये संसदीय क्षेत्र है। और कल मैंने आपको बताया था कि अभी जो हमारी वर्तमान लोकसभा है उसका क्रम क्या है, सत्रहवीं, तो कोई ना कोई तो यहां से सांसद होगा ना। मैं बोल रहा हूं कि ग्यारह संसदीय क्षेत्र है तो ग्यारह जने सांसद होंगे ही। तो इस रायपुर संसदीय क्षेत्र से सत्रहवीं लोकसभा में सांसद है सुनील कुमार सोनी जी। अब सुनील कुमार सोनी का इलेक्शन जो क्षेत्र है वो दोनों जिला आ रहा है, भले रायपुर पूर्ण रूप से आ रहा है लेकिन बलौदाबाजार भाटापारा आंशिक रूप से तो आ रहा है ना। तो सुनील कुमार सोनी जी जो है वो आपके दोनों जिला पंचायत के पदेन सदस्य होंगे एट अ टाइम। ये समझ आए कि नहीं आप बताइए मेरे को। दुर्ग विधानसभा नहीं बताऊंगा, अभी नहीं चलना है, रायपुर चला था ना सगा। वंश मोर कहाँ थे, वहां थे सबो तनिल वंश मोर। चले देखियो भाई, मैं ये बोला कि किसी भी जिला से अगर किसी लोकसभा सांसद का संसदीय क्षेत्र पूर्ण रूप से या आंशिक रूप से संबंधित है, यहां देख रहे हैं, अब एग्जांपल इसी को ले रहा हूं, सुनील कुमार सोनी जी का संसदीय क्षेत्र, ये जो एरिया ड्रॉ किया हूं येलो पेन से वो है, ठीक। यहां के सात विधानसभा है, यहां के दो विधानसभा है, बलौदाबाजार भाटापारा। तो ये यहाँ के ये विधानसभा है, तो आप भाई आप, आपका वोटर आईडी बना होगा, रखे हो वोटर आईडी और देखना है पलट के तबे जानबे, पीछू तनिल पलट के देखबे तोर विधानसभा के निर्वाचन क्रमांक लिखा रहे थे, विधानसभा क्रमांक फलाना, ओकर बाद तोर एड्रेस, तो तोर वोटर आईडी वो विधानसभा क्षेत्र के, कहे के मतलब ते वही विधानसभा में वोट डाल सकथस। अब ते हरस ते बलौदाबाजार भाटापारा के और ते रायपुर में आके वोट डालबे नहीं जमे ना, काबर वो एजेंट बैठे रहते, इलेक्शन एजेंट होते, काउंटिंग एजेंट होते, तो वो मन चेक करते तभी ते जाके वोट डाल सकथस। तो अब आपके पास वोटर आईडी है, अब यहाँ के मतदाता भी इस संसदीय क्षेत्र के लिए तो वोट किए होंगे ना। अब वोट किए तो कोई एक ही आदमी जीतेगा जिसके पास ज्यादा मतदान होगा, तो जीता कौन है? सुनील कुमार सोनी। तो सुनील कुमार सोनी जी का बलौदाबाजार भाटापारा से भी संबंध है, भले अंशतः है, और रायपुर जिला से भी संबंध है, यहां पूर्णतः है। मतलब सुनील कुमार सोनी एक ही समय में दोनों जिला पंचायत की संरचना में शामिल होगा। कहने का मतलब जब जिला पंचायत रायपुर और जिला पंचायत बलौदाबाजार भाटापारा का बैठक होगा तो उसकी बैठकों में ये शामिल हो सकता है, बोल सकता है, मत नहीं दे सकता है। और आप कुछ नहीं सुने होंगे तो सुने होंगे भैया, सांसद प्रतिनिधि, रिप्रेजेंटेटिव। बाय the way किसी कारणवश गाड़ी वाड़ी में देखे हो ना, लिखाए रथे सांसद प्रतिनिधि, विधायक प्रतिनिधि, तो ये मन मान लो कोई कारणवश से एब्सेंट है तो उसका रिप्रेजेंटेटिव जा सकता है उस बैठक में, मीटिंग में शामिल हो सकता है। अब सांसद एक लेकिन दो की संरचना में शामिल हो रहा है। अब एट अ टाइम एक ही दिन में दोनों, दोनों जिला पंचायत का बैठक हो गया। बलौदाबाजार भाटापारा जिला पंचायत का भी बैठक मान लो एक तारीख को हो गया, उसी दिन रायपुर जिला पंचायत का बैठक हो गया। अब सुनील कुमार सोनी जी को पार्टिसिपेट करना है दोनों बैठक में, तो आदमी देखे ना कितना नहीं जा सकी, दोनों तो नहीं जा सके, तो एक जन कौन जाही, रिप्रेजेंटेटिव, सांसद प्रतिनिधि। तो जिसकी संरचना में वो शामिल होगा उसका पदेन सदस्य होगा, उसके बैठकों में भाग लेने का उत्तराधिकारी होगा, लेकिन मत का उत्तराधिकारी नहीं होगा। अभी कुछ नहीं समझ ऐसो छोड़ देना है। मैं यही एकर सेती सुना के रखे, हर जगह सुना हूं, एकर सेती सुना हो काबर एला जाके मोल पंचायती राज में औ सुनाना है बार बार। बोले ते समझ ऐसे नहीं, ऐसे नहीं समझे हो तब अभी छोड़ दे रहो। मैं ये बताना चाह रहा था कि रायपुर संसदीय क्षेत्र में दो जिला आता है, एक शब्द में बोलूं तो। बढ़ो आगे, कमेंट करके बताइए तो आगे बढ़ूं कि नहीं। हाँ चलिए देखिए, यहां से अगला संसदीय क्षेत्र, एक संसदीय क्षेत्र है यहां से महासमुंद नाम का, महासमुंद लोकसभा क्षेत्र इसी डिवीजन का हिस्सा है। अब देखिए महासमुंद जिला ये है, कितनी विधानसभा है यहाँ? चार। मैंने आपको बोला दुर्ग और रायपुर लोकसभा में नौ नौ विधानसभा आएंगी, बाकी सब में आठ आठ होगा। तो रायपुर देख लिए नौ विधानसभा आई। अब यहां पर दुर्ग का नाम तो नहीं ले रहा हूं, दुर्ग दुर्ग डिवीजन में देखेंगे। तो अब महासमुंद का नाम ले रहा हूं, मतलब कितनी विधानसभा होनी चाहिए महासमुंद में? आठ। तो महासमुंद लोकसभा का गठन आठ विधानसभा को लेकर किया गया है, और वो आठ विधानसभा कौन कौन से हैं तो वो देखें आप। यहां चार है, अब मैं ड्रॉ कर रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान देंगे येलो पेन से। ये महासमुंद कंप्लीट, कंप्लीट लेना पड़ेगा क्योंकि हमको आठ लेना है, तो ये चार, चार। फिर गरियाबंद में कितने हैं? गरियाबंद में है दो, तो छह ही हुआ। अब दो और लेना है तो धमतरी में है तीन, लेकिन नीचे का हिस्सा छोड़ रहा हूं मैं, वो सिहावा नगरी, बाकी यहां का कुरुद और धमतरी, ये एक लोकसभा क्षेत्र है। ड्रॉ कर रहा हूं व्हाइट पेन से, ये एक लोकसभा क्षेत्र है, ये वाला हिस्सा जो दिख रहा होगा आपको, कंप्लीट महासमुंद, कंप्लीट गरियाबंद और पार्शियली आंशिक रूप से है धमतरी। इसमें तीन विधानसभा, उसमें से एक छूटा हुआ है सिहावा नगरी, ठीक। तो कुरुद धमतरी, राजिम बिंद्रा नवागढ़, खल्लारी महासमुंद, बसना सराईपाली, टोटल आठ विधानसभा को लेकर एक लोकसभा बनती है। लोकसभा का नाम है महासमुंद कौन सी लोकसभा? महासमुंद कॉन्स्टिट्यूएंसी। कितनी विधानसभा? आठ। अब वो आठ विधानसभा कौन कौन सा आता है? तो यहाँ का चार, यहाँ का दो और यहाँ का दो। यहाँ का दो कौन कौन सा? तो कुरुद और धमतरी। अब भाई इसका कोई ना कोई तो सांसद होगा। सत्रहवीं लोकसभा में महासमुंद के सांसद है चुन्नीलाल साहू। यहाँ ले है चुन्नीलाल साहू, यहाँ ले है सुनील कुमार सोनी। अब मैं ये बताना चाह रहा हूं, चुन्नीलाल साहू जी इस जिला पंचायत के भी पदेन सदस्य होंगे, क्योंकि उसके निर्वाचन क्षेत्र में आते हैं वो। इस जिला पंचायत के भी पदेन सदस्य होंगे और इस जिला पंचायत के भी पदेन सदस्य होंगे, मतलब एट अ टाइम तीनों जिला पंचायत के पदेन सदस्य होंगे चुन्नीलाल साहू जी। हाँ बिल्कुल, हाँ सगा, विधानसभा के नाम याद करना है। आजकल प्रश्न आते, एक साइड दी लोकसभा का नाम, दूसरे साइड दी विधानसभा का नाम। अब वो मैच कराना है कि कौन सी लोकसभा में कौन सा विधान। अभी थोड़ा तकलीफदायक लागी, काबर पिक्चर नो है, ये ट्रेलर है, तोला नाम सुनाना चाहत हो, एकदम झपा नहीं जाना है कि यादे से नहीं होते। पिक्चर तक मुझे थोड़ा सा टाइम देना है, मतलब जब तक मैं पूरा चैप्टर में ना आ जाऊं तब तक आप सुनिए, जितना हो सके सुनिए। अभी जितना इंट्रोडक्शन की क्लास होगी ट्रेलर की, उस पर ज्यादा फोकस करना है आपको और इसी पे मेहनत करना है, इसी पे ज्यादा मेहनत करना है आपको। ये जो क्लासेस होंगी, जो पूरे 28 जिला का इंट्रोडक्शन दूंगा, वही मेन है। अगर ये बेसिक हो गया तो आपको चैप्टर एकदम इजीली समझ आएगा, क्योंकि छत्तीसगढ़ कहने का मतलब पूरा नाम, नए नए नाम मिलेंगे। आप फिजिकल डिवीजन पढ़ेंगे तो फिर उस समय पढ़ेंगे फिजिकल डिवीजन में, वन पढ़ेंगे तो फॉरेस्ट डिवीजन पढ़ेंगे, फॉरेस्ट सर्कल यही नाम आएगा, तो नाम सुने रहेंगे, उसका लोकेशन क्लियर रहेगा तो आपको जीएस चुटकी लगेगा। लेकिन अभी नहीं पढ़ेंगे दिक्कत होगा। गरियाबंद, गरियाबंद में है राजिम और बिंद्रा नवागढ़, दो विधानसभा है, ठीक, ये समझ आया। लेकिन अब देखिए ये धमतरी है, धमतरी, और धमतरी जिला में मैंने आपको बोला कि इसका एक विधानसभा क्षेत्र गायब है, कौन सा? सिहावा नगरी। तो भैया ये कहीं ना कहीं तो जा रहा होगा, तो ये विधानसभा आता है कांकेर लोकसभा में। कांकेर लोकसभा का हिस्सा है कौन सा? सिहावा नगरी। अब यहां से दो लोग, दो विधानसभा छूटा है, कौन कौन सा? कसडोल और बिलाईगढ़, दो लिए थे, बलौदाबाजार भाटापारा, तो यहां दो विधानसभा छूटा। ये दोनों विधानसभा हिस्सा है जांजगीर चांपा लोकसभा का, कसडोल बिलाईगढ़, ये दोनों शामिल होता है किसमें? जांजगीर चांपा संसदीय क्षेत्र में। और सिहावा नगरी शामिल होता है किसमें?
कांकेर संसदीय क्षेत्र में। तो अभी वो पूरा नहीं पढ़ रहे हैं, जो पूरा है वो दो ध्यान देना है। अब आप मेरे को कमेंट करके बताइए, मैंने लोकसभा में मैं आपको बताया था रिजर्वेशन होता है, तो बोला था चार एसटी के लिए रिजर्व है, चार एक उसमें से एससी के लिए रिजर्व है, और बाकी सब छह के छह क्या है, अनरिजर्व है, यही बोला था, ठीक। तो छह में से काउंटडाउन शुरू हो गया है, अनरिजर्व है कौन कौन सा, रायपुर जो संसदीय क्षेत्र है कॉन्स्टिट्यूएंसी वो अनारक्षित है, और महासमुंद कॉन्स्टिट्यूएंसी भी अनारक्षित है, दोनों के दोनों किसी भी वर्ग के लिए आरक्षित नहीं है। मतलब यहां से संसद का चुनाव कोई भी लड़ सकता है। अब कोई भी के मतलब ऐसे नहीं समझना है, जेकर आयु 25 साल हो, भारत के नागरिक हो, ठीक, वो, वो कॉन्स्टिट्यूशन का विषय है, तो कोई भी लड़ सकता है। मैं कैटेगरी की बात कर रहा हूं, वो एसटी हो, एससी हो, ओबीसी हो, चाहे दुनिया भर के अलग वर्ग से हो, वो चुनाव लड़ सकता है इन दोनों क्षेत्र से। यहां तक क्लियर है कि नहीं? प्रशासन चौदह नगर निगम में से तीन नगर निगम यहां मैंने आपको बताया, रायपुर, बिरगांव और धमतरी। फिर 20 विधानसभा क्षेत्र का नाम आप देखें कि वो 20 विधानसभा कौन-कौन से हैं। फिर आप देखें यहां से फुल्ली दो लोकसभा, रायपुर लोकसभा जहां नौ विधानसभाएं आती है अनरिजर्व है, महासमुंद लोकसभा जहां आठ विधानसभाएं आती है अनरिजर्व है। बाकी पर डिस्कस नहीं किया हूं, जो आपको पेन से हटाए हूं दूसरे कलर से वो उस पर डिस्कस नहीं किया हूं, अगला विषय है, अगले डिवीजन का विषय है, ठीक। अगली क्लास में मैं डिस्कस करूंगा आप, आपसे यहां पर एजुकेशन की, और एजुकेशन में हम तीन पॉइंट देखेंगे। एजुकेशन में हमको देखना है तीन पॉइंट, ये तीन पॉइंट वो है राजकीय विश्वविद्यालय। तो थोड़ा से आप हमको बताइएगा कल कि राजकीय विश्वविद्यालय का मतलब क्या है। शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, और नीचे लिखा हुआ है शासकीय अभियांत्रिकी महाविद्यालय, गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज। तो ये तीनों पर डिस्कस करना है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है। आप थोड़ा से हमको डिस्क्राइब करिएगा, हमको बताइएगा कमेंट करके कल कि राजकीय विश्वविद्यालय का मतलब आप क्या समझते हैं, स्टेट यूनिवर्सिटी का मतलब आप क्या समझते हैं। तो मुलाकात होगी आपसे अगली क्लास में, मिलते हैं भाई। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आपकी मैथ्स की क्लास होगी, एक मिनट ना। हाँ सगा बिल्कुल, कोई जिला संभाग से थोड़ी ना कनेक्शन है। मैं कल के क्लास में भी बोला था, जनसंख्या के आधार पर ही लोकसभा क्षेत्र बनता है, विधानसभा क्षेत्र बनता है, जिला पंचायत क्षेत्र बनता है, जनपद पंचायत क्षेत्र बनता है, ग्राम पंचायत का वार्ड का निर्धारण होता है, सबका बेसिस पॉपुलेशन है। बनाए होगा अलग अलग मैं अब कब तक अलग अलग में समझाऊं सगा, तो धीरे धीरे तोर बनाना है। अब सुनना है, वो 24 घंटा रही तोर करो लेक्चर। है प्रीवियस क्लास के वीडियो अब ये मोला नहीं पता है, मैनेजमेंट ला फोन लगा ले बे का है ओकर बारे में मोला ज्यादा जानकारी नहीं है। ऐसे नहीं हैगा, सब यूनिवर्सिटी कुलाधिपति राज्यपाल होते, तो ऐसे के मतलब तो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय कुलाधिपति राज्यपाल नहीं होही।
ते वो बताबे मोला। हाँ, वो मार्केट में नहीं मिले, पब्लिकेशन बंद हो गए, तेकर से मैं बता हूँ रविशंकर यूनिवर्सिटी के लाइब्रेरी में चल देना, सुंदरलाल शर्मा लाइब्रेरी, वहाँ तो हर बुक मिल जाही जो रिसर्च वाला है। राज्य द्वारा स्थापित तो फिर आईजीकेवी भी राज्य द्वारा है, सीएसवीटीयू भी राज्य द्वारा है, एचएनएलयू भी राज्य द्वारा है, ये मतलब काबर राजकीय विश्वविद्यालय नहीं कहा है। चलिए मिलते हैं आपसे कल, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।